So hello everyone, welcome back. और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो Organizational Unit है वो हमें कैसे क्रिएट करना होता है, ठीक है। आज के इस वीडियो में मैं OU क्रिएट करना बताऊंगा, फिर इसको OU को हम कैसे डिलीट करेंगे वो हम सीखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में उसका जो प्रैक्टिकल है कि हमें OU को किस तरीके से पावरशेल पे क्रिएट करना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ग्राफिकल यूजर इंटरफेस को यूज़ करते हुए हम OU को क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो आपको OU को क्रिएट करने के लिए आपको सर्वर पे जाना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन है, या आप, आप रन पे जाइए और यहाँ पे टाइप कीजिए D S A dot M S C, ठीक है। ये कमांड देके आप एंटर कर लें, जिससे क्या क्या होगा, आप यूजर एंड कंप्यूटर के जो कंसोल है वहाँ पे आप पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं Active Directory user and computer का कंसोल आ गया है। दूसरा ऑप्शन क्या है कि आप सर्वर मैनेजर को ओपन करें, ठीक है। सर्वर मैनेजर आपको कहाँ पे मिलेगा, स्टार्ट पे जाएं और इधर राइट साइड में सर्वर मैनेजर मिलेगा, या आप सर्च बार में भी सर्वर मैनेजर को सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे टूल पे आना है और यहाँ पे आपको जाना है Active Directory users and computer. तो दोनों तरीके से ऑप्शन है आपके पास, आप स्टेप बाय स्टेप को फॉलो कर सकते हैं या आप रन पे जाके D S A dot M S C type कर सकते हैं। तो अभी जैसे देख सकते हैं मेरे लेफ्ट पैनल पे कुछ डिफॉल्ट OU बने हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मुझे OU क्रिएट करना है तो क्या करना होगा, तो जहां पे आपका ये डोमेन का नाम है, जिस नाम से भी आपने डोमेन अपना क्रिएट किया होगा, तो मेरे केस में सैफ डॉट लोकल है, तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे न्यू पे जाके आपको यहाँ पे जाना है Organizational Unit पे क्लिक करना है। तो Organizational Unit पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी OU का नाम देना है आप दे सकते हैं। जैसे मान के चलिए कि मैं एचआर डिपार्टमेंट के लिए बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ HR underscore D P T department, HR department, okay. तो इस तरीके से आपका एचआर डिपार्टमेंट का एक OU क्रिएट हो गया। अच्छा, मुझे एक और OU क्रिएट करना है, तो right click again new organization unit, और इसके अंदर जैसे मान के चलिए मैं ये I T underscore D E P T, तो डिपार्टमेंट, तो IT department का OU। तो जो भी आप OU क्रिएट करते हैं उस OU के अंदर आप डिफरेंट OU भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि एचआर डिपार्टमेंट OU है और मैं एचआर डिपार्टमेंट के जो users हैं और computers हैं उनको अलग-अलग मैनेज करना चाहता हूं, मतलब अलग-अलग ऑर्गेनाइज करना चाहता हूं। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूं, क्योंकि देखिए, देखिए जब हम लोग आगे पॉलिसी बनाना सीखेंगे, ग्रुप पॉलिसी लगाना कि यूजर बेस्ड पॉलिसी होगा, कंप्यूटर बेस्ड पॉलिसीज होंगे, तो वहां पे हम पॉलिसी जब लगाते हैं तो वहां पे चीज़ों को ऑर्गेनाइज अगर हमारे ढंग से नहीं होंगी तो हमारे को पॉलिसी क्रिएट करने में कोई इशू आ सकता है। तो इसलिए हम लोग चीज़ों को बेटर ढंग से मैनेज करेंगे। तो एचआर डिपार्टमेंट के राइट क्लिक करके मैंने न्यू पे जाके इसके अंदर एक अदर फर्दर सब OU क्रिएट कर सकता हूं मैं, ठीक है। तो मैंने जैसे बना दिया यहाँ पे एचआर underscore computer, तो सी ओ एम पी मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, एच आर अंडरस्कोर कंप्यूटर, मतलब मैं जितने भी एच आर के computers होंगे मैं इस ग्रुप के अंदर उसको मूव कर सकता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ से right click, new organization unit, H R underscore users, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे एच आर यूजर्स, तो एच आर का डिपार्टमेंट बन गया, इसके अंदर मैंने दो सब OU बना दिए, ठीक है, H R computer and H R users. तो अगर मुझे users क्रिएट करने हो तो मैं इसकी OU के ऊपर राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं न्यू पे जाके users पे क्लिक करूंगा। तो मान के चलिए कि एच आर के अंदर कोई यूजर है, मैंने कहा एच आर जीरो वन एक यूजर का नाम, मैंने एक टेस्ट यूजर बना दिया, H R user test, H R zero one. Login name आपको क्या रखना है, एच आर जीरो वन, जो भी आपको नाम देना है आपको यहाँ पे लॉगिन नेम देना है। नेक्स्ट पे क्लिक किया मैंने, पासवर्ड जो भी सेट करना है और फिनिश। तो इस तरीके से आप यूजर भी क्रिएट कर सकते हैं एक OU के अंदर, ठीक है। अगर किसी OU को मुझे किसी डिफरेंट OU में मूव करना है तो भी मैं कर सकता हूँ, ठीक है। मान के चलिए कि मैं यहाँ पे इस एचआर यूजर को इस IT department के OU में मूव करना चाहता हूँ, तो राइट क्लिक करके यहाँ पे मूव पे क्लिक करेंगे और मुझे मूव करना है IT department के अंदर, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे एक एरर आया है, Windows can not move the object because the access denied. तो क्या होता है कि देखिए जो हमारे OUs हैं वो आपके प्रोटेक्टेड होते हैं कि आप डायरेक्टली अगर OU को डिलीट करना चाहे आप डिलीट नहीं कर सकते, मूव करना चाहे मूव नहीं कर सकते, क्योंकि प्रोटेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मान के चले कि मैं जैसे मैंने अभी एचआर कंप्यूटर के OU को मूव करना चाह रहा था, या गलती से मान के चले कि मैंने यहाँ OU क्रिएट कर दिया IT computer के नाम से, IT underscore com. अब ये जो OU मुझे क्रिएट करना था वो IT department के अंदर क्रिएट करना था, लेकिन मैंने कहाँ क्रिएट कर दिया गलती से, एचआर डिपार्टमेंट के अंदर। तो मुझे इस IT computer को क्या करना होगा, मूव करना होगा। तो लेकिन अगर जो मैं अभी मूव करूंगा, आपने देखा अभी कि मैं मूव नहीं कर पा रहा था, तो अगर IT department पे क्लिक करके ओके करूंगा, सो एक्सेस डिनाइड का ऑप्शन, क्योंकि आपका ये OU एक्सीडेंटली प्रोटेक्टेड होता है, तो आपको क्या कर सकते हो, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे आप आइए, और जब आप प्रॉपर्टी पे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट का सेक्शन मिलेगा, बट यहाँ पे मेरे को ऑब्जेक्ट का सेक्शन नहीं मिल रहा है। तो आपको क्या करना है इसके लिए, इसको क्रॉस कीजिए, सबसे टॉप पे आपको व्यू का सेक्शन मिलेगा, व्यू पे जाएं और यहाँ पे आपको जाना है एडवांस फीचर्स पे। व्यू पे जाके आपको एडवांस फीचर्स पे क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं कुछ अलग से इंफॉर्मेशन अब आपको मिलेंगी। अब मैं वापस से IT, अ, एचआर डिपार्टमेंट को ओपन करता हूँ, एक्सपेंड करता हूँ। यहाँ से IT वाले कंप्यूटर को मुझे मूव करना है, तो राइट क्लिक प्रॉपर्टीज, तो आप देख सकते हैं कि आपके पास अलग से अदर ऑप्शंस भी आ गए। यहाँ पे आपको जाना है objects के अंदर और यहाँ पे protect object from accidental delete की जो ऑप्शन आ रहा है डिलीशन, इसको आपको अनचेक करना है। इसको अनचेक करके अप्लाई ओके। अब इससे क्या होगा कि इस OU को आप डिलीट भी कर सकते हो और आप मूव भी कर सकते हो। अब अगर मैं यहाँ से मूव करूं मूव, कहाँ पे मूव करना है, आईटी डिपार्टमेंट के अंदर मूव करना है, ओके कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि जो मेरा आईटी का कंप्यूटर का जो OU था वो आईटी डिपार्टमेंट के अंदर मूव हो गया। अब अगर मैं इसको डायरेक्टली राइट क्लिक करके डिलीट करना चाहूँ, डिलीट कर सकता हूँ। ये डिलीट भी हो गया क्योंकि जो एक्सीडेंटल जो प्रोटेक्शन था वो मैंने अनचेक कर दिया था, ठीक है। सो मैं वापस से राइट क्लिक करके न्यू पे करके मैं यहाँ पे फिर से एक OU क्रिएट करता हूँ, IT underscore com, okay. तो यहाँ पे वापस से मेरा ये IT com का जो OU है क्रिएट हो गया है। राइट क्लिक, प्रॉपर्टी, ऑब्जेक्ट, और अगर मैं यहाँ पे इसको अनचेक करूंगा तो मैं इस OU को डिलीट भी कर सकता हूँ। तो ध्यान रखिए कोई भी OU को अगर आपको डिलीट करना है, अगर मैं डायरेक्टली डिलीट करना चाहूँ तो मैं डिलीट नहीं कर सकता, मैं किसी को मूव नहीं कर सकता। तो अगर मुझे ऐसा कुछ करना है तो मुझे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे जाना है और उसके बाद objects पे जाके मुझे इस चीज़ को अनचेक करके अप्लाई ओके करना है, तब मैं किसी OU को मूव भी कर सकता हूँ और डिलीट भी कर सकता हूँ। यस, उसने मुझे वार्निंग दिया कि इस <clears throat> जो OU का जो डिपार्टमेंट, जो एचआर का जो OU था हमारा यूजर वाला, उसके अंदर कुछ users थे, इसलिए उसने मुझे वार्निंग दिया कि अगर आप उस OU को डिलीट करते हो तो उसके अंदर रखे हुए objects भी डिलीट हो जाएंगे। तो ये ध्यान रहे, किसी ऑब्जेक्ट को अगर आप किसी OU को अगर डिलीट करते हैं तो उसके अंदर फर्दर users ना हो, नहीं तो आपके जो OU है उसके साथ साथ आपके users भी डिलीट हो जाएंगे, ठीक है। तो अब जैसे कंप्यूटर वाला OU है, मुझे इसको मूव करना है, फिर से objects पे जाओ, अनचेक करो, ओके कर दो, अगेन राइट क्लिक करके मूव पे क्लिक करो, कहाँ पे मूव करना है मुझे आईटी डिपार्टमेंट के अंदर कर दिया। अब वापस से मुझे उस प्रोटेक्शन को लगाना है तो राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे जाइए, objects पे जाइए, इसको वापस से टिक मार दीजिए। ये टिक होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका कोई भी OU गलती से अगर डिलीट हो गया, और ये बहुत अच्छा ऑप्शन भी है क्योंकि आप डायरेक्टली आप OU को डिलीट कर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर गलती से OU डिलीट हो गया, बेसिकली OU क्या है, कंटेनर है जहां पे मेरे users computers मेरे एग्जिस्ट करते हैं, तो अगर गलती से ये ऑप्शन अगर नहीं होता, अगर मैं OU को डिलीट कर दूं तो उसके अंदर रखे objects भी डिलीट हो जाएंगे। इसीलिए इस ऑप्शन को लेकर आया गया कि आप डायरेक्टली OU को डिलीट नहीं कर सकते, अगर आपको करना है तो आपको उस ऑप्शन को अनचेक करना होगा, ठीक है। तो आज हमने देखा कि किस तरह से OU को हमें क्रिएट करना है, कैसे OU को मूव करना है और कैसे OU को डिलीट करना है, ठीक है। तो इसके बाद हम इसी चीज़ को कमांड के थ्रू करेंगे, पावर शेल को यूज़ करते हुए कि OU को कैसे क्रिएट करना है, OU को कैसे डिलीट करना है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग आ, मतलब नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इसका कमांड प्रॉम्प्ट वाला प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे में मिलते रहे।